Hello guys, this is me Ziya Ul Hasan and you're watching Hasan Art Studio, and this is the another video of the Mission 30, and in this video we will discuss about the Bengal School of Painting. और यहाँ पर हम मिनिएचर क्यों नहीं कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर मिनिएचर का अंत हो चुका है। ये मॉडर्न painting के टाइम पे हम लोग आ चुके हैं, जो कि ट्वेंटियथ सेंचुरी या नाइनटीन सेंचुरी की बात करेंगे। यहाँ पर 1857 के बाद की पेंटिंग्स की यहाँ पर बात होने वाली है। अब ये painting वॉल्स के लिए, वो पोस्टर्स के लिए बननी शुरू हो गई थी। और बंगाल स्कूल क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इंडिया की painting के लिए, और रिवाइवल ऑफ Indian art क्यों कहा जाता है उसको, तो वो चीज़ हम यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर आप देखेंगे तो आपका जो चैप्टर है यहाँ पर introduction of the Bengal school. तो बंगाल स्कूल का यहाँ पर इंट्रोडक्शन आपको दे रखा है कि बंगाल स्कूल कैसे शुरू हुआ है और किसे बंगाल स्कूल कहते हैं, ये Revivalism of art क्या है उसके बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो ओरिजिनल डेवलपमेंट में शुरुआत कैसे हुई है, तो यहाँ पर भी वही हेडिंग हमने रखी हुई है जो कि हम Miniature painting में पढ़ रहे थे। अभी तक जितने भी हमारे चैप्टर हुए हैं, अगर वो चैप्टर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो वो जाकर के आप देख लीजिए। Mission 30 में सारे चैप्टर आपको मिल जाएंगे, जो कि शुरुआत होती है Miniature painting से, then Rajasthani paintings and Pahari painting and Mughal painting and Deccan paintings. फिर उसके बाद हम ये चैप्टर यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। तो फर्स्ट आपका पॉइंट जो आ जाता है वो है Bengal school is an art movement that originated in Bengal. तो this is not only an art form, ये एक आर्ट मूवमेंट था जो कि बंगाल से शुरू हुआ है, बंगाल में ओरिजिनेट हुआ था और ये खिलाफ था ब्रिटिशर्स के। एंड सेकंड आता है mainly from Kolkata and Shanti Niketan. तो कोलकाता भी बंगाल स्टेट में आता है और शांति निकेतन बंगाल कोलकाता के अंदर एक यूनिवर्सिटी है जो founded by Rabindranath Tagore. Third point is it is a nationalist movement reacting against the academic art style previously promoted in India by the Britishers. तो ब्रिटिशर्स ने जब यहाँ पर ब्रिटिशर्स का रूल आ गया था तो उसके बाद उन्होंने जो प्रोपेगेंडा था उनका वो ये था कि इंडियन कल्चर और आर्ट जो है वो अच्छी नहीं है, तो आप लोगों को ब्रिटिश आर्ट को अडॉप्ट करना चाहिए और ब्रिटिश आर्ट पे ही आपको काम करना चाहिए। और ब्रिटिश आर्ट क्या थी, वो थी नेचुरलिस्टिक और रियलिस्टिक आर्ट जो है ब्रिटिश आर्ट है। And it flourished throughout India during the early twentieth century. तो अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में ये पूरे इंडिया में फैल गया था जो बंगाल स्कूल है या बंगाल स्टाइल है painting का। And known as the Indian style of painting, इसे भी इंडियन स्टाइल ऑफ painting कहा जाता है। इसमें अगर मिक्सचर की बात करें, कहाँ कहाँ की painting का मिक्सचर है इसमें, तो वो है middle Indian art, Indian folk art and Ajanta. And next आता है Kala Bhavan was India's first national art school. तो कला भवन जो है इंडिया का फर्स्ट नेशनल स्कूल है जो कि बंगाल में ही था और कोलकाता में जिसे कह सकते हैं, जो कि शांति निकेतन यूनिवर्सिटी के अंदर था। Okay, and it was the part of Vishwa Bharati University at Shanti Niketan Kolkata.
जो आज विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से फेमस है, उस यूनिवर्सिटी की यहाँ पर बात हो रही है। Shanti Niketan founded by Rabindranath Tagore, founder जो है इसके रविंद्रनाथ कहे जाते हैं, हैं। Abanindranath Tagore and E B Havell encourage Indian artist to make painting in their own rich Indian style. तो यहाँ पर जो आर्टिस्ट थे, जो बंगाल एरिया में या फिर इंडियन जो आर्टिस्ट थे, तो वो क्या कर रहे थे, ब्रिटिशर्स का जो प्रोपेगेंडा था कि Indian art जो है अच्छी नहीं है, आप लोगों को ब्रिटिश आर्ट करनी चाहिए या रियलिस्टिक और रियलिज्म वाली आर्ट करनी चाहिए। तो उनके अंडर में बहुत सारे आर्टिस्ट काम करने लग गए थे इंडिया के भी, और वो उनको कॉपी करते थे जो उनकी आर्ट स्टाइल है। बट यहाँ पर ई बी हेवल, ये भी कुछ ब्रिटिशर्स थे, लेकिन ये एंड avanindranath tagore मिल करके एक मुहिम चलाते हैं कि आप लोगों को Indian art करनी चाहिए, जो इंडियन रिचेस्ट आर्ट है। और Indian art कौन सी थी? Indian art में आता है ये जितनी भी पुरानी पेंटिंग्स हैं, राजस्थानी हो गया, पहाड़ी हो गया और मुगल हो गया और डेक्कन हो गया, तो ये उसको रिवाइवल कराना चाहते थे, ठीक है। And many artist influenced in different part of the country. तो इनकी इस बात से बहुत सारे जो आर्टिस्ट हैं वो इन्फ्लुएंस्ड हुए और उन्होंने इंडियन स्टाइल में ही काम करना शुरू कर दिया था। And it was associated with the nationalist movement Swadeshi headed by Abanindranath Tagore. तो स्वदेशी एक मूवमेंट चल रहा था उस टाइम पे, जो कि स्वदेश मतलब जो हमारी इंडिया की चीज़ें हैं वही करी जा रही थी, जैसे कि ब्रिटिशर्स का रूल था और हम लोग उनके खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे, जो हमारा फ्रीडम मूवमेंट था उसमें। तो यहाँ पर जो स्वदेशी मूवमेंट था उसमें painting के साइड से avanindranath tagore ने हेडेड किया है जो, जो अपना ये नेशनलिस्ट मूवमेंट था उसमें painting और आर्टिस्ट को इन्होंने रिप्रेजेंट किया है। And E B Havell, the principal of Government College of Art Kolkata, now Government College of Art and Craft Kolkata, तो वहाँ पर ये जो है प्रिंसिपल थे। And E B Havell asked Abani Babu to join Government College of Arts by as a vice principal in 1898। तो ये आपसे डेट तो नहीं पूछी जाएगी, बट ये हो सकता है कि आपसे एम सी क्यूज़ में पूछा जा सके, तो ये आप याद रखेंगे। And E B Havell wanted from Indian artist to create painting in Indian not only in subject matter but also in style. तो यहाँ पर जो है ना ई बी हेवल क्या चाहते थे इंडियन आर्टिस्ट से कि वो जो painting है उनका जो है सब्जेक्ट मैटर ही पेंट इंडियन नहीं होना चाहिए। लाइक जो पेंटिंग्स थी इंडिया का सब्जेक्ट ले लिया, सब्जेक्ट मतलब टॉपिक ले लिया इंडिया का, इंडिया का जो एरिया है, कल्चर है, तो वो चीज़ें यहाँ पर ले ली और फिर उसका जो स्टाइल है वो ब्रिटिश कर रहे हैं। तो वो चाहते थे कि वो जो यहाँ का टॉपिक है या थीम है वो ही इंडियन ना हो, बल्कि जो स्टाइल है वो भी इंडियन होना चाहिए। और इंडियन स्टाइल क्या था, मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, जो Rajasthan style and Mughal style. Next आता है for them Indian style इंडियन स्टाइल क्या था उनके लिए, ई बी हेवल के लिए, मुगल एंड राजपूत painting. तो राजपूत स्टाइल में क्या क्या आता है, राजपूत में राजस्थानी और पहाड़ी painting आता है एंड मुगल। तो ये उनके लिए इंडियन स्टाइल था, तो वो चाहते थे कि इंडियन स्टाइल में painting होनी चाहिए और यहाँ के आर्टिस्ट उस स्टाइल में काम करने चाहिए। More important source of inspiration other than the company style painting of academic style taught in the colonial art school. तो उस टाइम के जो ये जो स्कूल्स थे, जो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर आर्ट स्कूल ओपन किए थे, तो उनमें जो आर्ट पढ़ाई जा रही थी, तो ये जो ई बी हेवल हैं वो नहीं चाहते थे कि वो वो वाली आर्ट करें जो रियलिस्टिक आर्ट है या ब्रिटिश आर्ट है। वो कह रहे थे कि यहाँ पर जो Indian art है, मुग़ल आर्ट और राजस्थानी आर्ट जो है वो मोर इम्पोर्टेंट सोर्स है इंस्पिरेशन के लिए, जहाँ पर आर्टिस्ट के इंस्पिरेशन के लिए, रैदर देन कंपनी स्टाइल। और कंपनी स्टाइल वही था जो कि एकेडमिक स्टाइल था। एकेडमिक स्टाइल मतलब जो उनके स्कूल्स में पढ़ाया जा रहा था या आर्ट कॉलेजेस में पढ़ाया जा रहा था, तो वो उसके ख़िलाफ़ थे। वो कह रहे थे कि भाई Indian art में आप painting करिए, क्या आप ये दूसरे लोगों को कॉपी कर रहे हैं। तो यहाँ पर और जो आर्ट स्कूल थे जो ब्रिटिशर्स ने करे थे वो थे the government art school Kolkata, the government art school Lahore, the government art school Bombay, the government art school Madras. तो यहाँ पर आप देखेंगे कोलकाता, जो कोलकाता है, अभी तो ये कोलकाता पहले कलकत्ता था, लाहौर ये पाकिस्तान में है, बॉम्बे मुंबई हो चुका है और मद्रास जो है चेन्नई हो चुका है। तो ये वहाँ वहाँ पर स्कूल्स थे। अब नेक्स्ट आता है Abani Babu and Gaganendra Nath Tagore and sister Nivedita and E B Havell create the Indian Society of Oriental Art. तो यहाँ पर जो और आर्टिस्ट हैं, गगनेंद्र नाथ हो गए, ये भी उनके फैमिली से आते थे avanindranath tagore की और रविंद्रनाथ टैगोर की, एंड सिस्टर निवेदिता हो गई, एंड ई बी हेवल जो हमारे प्रिंसिपल थे government college of art Kolkata के, एंड इन्होंने जो है एक सोसाइटी बनाई जिसका नाम था Indian Society of Oriental Art. तो ये आर्टिस्टों की दो सोसाइटी की बात होगी यहाँ पर, एक तो ये Orient Indian Society of Oriental Art की हो रही है, इसमें फाउंडर पूछे जा सकते हैं कि कौन-कौन थे इसमें। तो आप देखेंगे कि अबनी बाबू मतलब avanindranath tagore, अबनी बाबू भी कहते थे avanindranath tagore को, and Gaganendranath Tagore, sister Nivedita, E V Havell, ये लोग थे Indian Society of Oriental Art में। दूसरी सोसाइटी की बात होगी तो आप उसे भी याद रखेंगे। The Bengal school set the stage for the development of modern Indian painting. तो स्टेज यहाँ से सेट हो गई थी कि भाई यहाँ पर मॉडर्न painting अब शुरू होने वाली है, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन कर दिया था जो पुरानी पेंटिंग्स थी उसमें। जैसे कि आप देखते हैं राजस्थानी और मुगल painting जो है वो छोटे साइज़ की painting थी, Miniature painting थी, और उनके जो फेस थे अब यहाँ पर थोड़े रियलिस्टिक फेसेस बनने शुरू हो गए थे, रियलिस्टिक painting बननी शुरू हो गई थी एज अ पोस्टर, क्योंकि मूवमेंट में जो, जो फ्रीडम मूवमेंट था उसमें पोस्टर बहुत ज़्यादा बनाए जा रहे थे। नेक्स्ट आता है Bengal style Spread in every part of the country from Bengal, Delhi, Punjab, Gujarat, Lucknow, Jaipur and Hyderabad. तो यहाँ पर हर जगह ये पेंटिंग्स का स्टाइल फैल गया था, क्योंकि यहाँ पर जितने भी इनके students वहाँ पर पढ़ते थे government college of art Kolkata में, तो वो जो हमारी कंट्री है उसके अलग-अलग पार्ट में चले गए, वहाँ के स्कूल्स में जा कर के उन्होंने या तो वाइस प्रिंसिपल बन गए वो वहाँ पर, या फिर प्रिंसिपल बन गए, तो वहाँ उनका जो स्टाइल है वो फैल गया। नेक्स्ट आता है Nandlal Bose, D P Roy Chowdhury, K Venkatappa, Asit Kumar Haldar, M A R Chughtai, Satyendra Majumdar etcetera was the famous artist of the Bengal school. तो ये जितने भी आर्टिस्ट हैं ये फेमस आर्टिस्ट रहे हैं, इनका नाम आप एक बार देख लेंगे। वैसे आ, मुझे नहीं लगता कि ये आपसे पूछे जाने वाले हैं, तो इनको याद करने की वैसे ज़रूरत है नहीं, बट इसमें जो मेन आर्टिस्ट हैं जिनकी हम यहाँ पर बात करेंगे अलग से, उनको आपने याद रखना है, ध्यान रखना है। और बट जो oriental Indian society of oriental art वाले आर्टिस्ट हैं इनको तो आपने याद रखना है, ठीक है। और अब आते हैं the main feature of the Bengal school of painting. तो यहाँ पर इन इनकी painting में क्या फीचर्स थे, कैसी पेंटिंग्स बनती थी, थीम्स क्या थे, उनके बारे में यहाँ बात कर लेते हैं। तो the Bengal school enriched and preserve the traditional values and save Indian from the slavery of expression. तो यहाँ पर जितने भी अभी हम देख रहे थे, जैसे कि जो हमारे ब्रिटिशर्स थे उनसे ये सेव करके Indian art को रिवाइव किया गया था, और जैसे उनका रियलिज्म था उसको छोड़ करके हम Indian art कर रहे थे, जो पुरानी आर्ट थी हमारी। The Bengal school had a clear impression of Ajanta and Ellora painting which could be clearly seen in the paintings of the school. तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है जो बंगाल स्कूल है उसमें हमें आ, वो इन्फ्लुएंस्ड है अजंता एंड अलोरा से भी, और उसका क्लियरली आपको देखने को मिलता है वहाँ की painting का जो स्टाइल है वो स्टाइल भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। The Japanese wash technique which was European and Japanese technique with the Indian tempera in watercolor become the hallmark of the Bengal school. तो यहाँ पर जो मेन थिंग है, जो मेन painting का uh, जो कलर टेक्निक है वो जो है वॉश टेक्निक यहाँ पर हमें हॉलमार्क देखने को मिलता है। जितनी भी painting है यहाँ पर सब में वॉश टेक्निक हमें देखने को मिलेगी। और वॉश टेक्निक क्या होता है, कोई भी पिक्चर बनाई, पेपर को पानी में गीला किया, फिर उस पर कलर किया, फिर उसे सुखाया, फिर गीला किया, फिर उसमें कलर किया, फिर सुखाया, फिर गीला किया, उसमें कलर किया। जब तक हमें नहीं लग जाता कि ये अब कलर बहुत सही हो गए हैं, तब तक हम उसे ऐसे गीला करते रहते हैं और कलर करते रहते हैं। उससे क्या होता है, उसमें जो हमारे कलर्स हैं वो ब्लेंड हो जाते हैं और पेपर के अंदर तक वो कलर चले जाते हैं, फिर वो बाद में छूटते नहीं हैं, उड़ते नहीं हैं, वो काफ़ी लंबी उनकी लाइफ हो जाती है। बट painting बहुत ज़्यादा स्मूथ और ब्लेंडेड लगती है क्योंकि उसमें ब्लेंड हो जाता है बहुत अच्छे तरीके से पानी से। Next, the creation of mystic mellow style by using gloomy coloring with the diffuse light background. यहाँ पर जो वॉश टेक्निक का इंप्रेशन है वो हमें देखने को मिलता है, जिसमें हमें ग्लूमी एंड डिफ्यूजिंग लाइट वाले जो है हमें बैकग्राउंड और कलर्स देखने को मिलते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें तो इसमें आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ से हम कलर चेंज कर रहे हैं, कहाँ पर लाइट है और कहाँ से डार्क होना शुरू हो रहा है। तो ये जो खास बात रहती थी उसकी जो वॉश टेक्निक की थी वो ये सब है। जैसे कि इसमें यहाँ पर हमें बहुत अच्छे से ब्लेंड हुए कलर देखने को मिलते हैं, तो ये इसकी एक ख़ास बात रही है। अभी हम नेक्स्ट देखते हैं The Bengal school brought a renaissance and a lot of attention toward the heritage of Indian art. तो यहाँ पर जब हम देखते हैं कि जो हमारी इंडियन इंडिया की आर्ट है, जो पुराना स्टाइल है, जब उस स्टाइल में बंगाल आर्टिस्ट ने ये काम करना शुरू किया, जो पूरे वर्ल्ड का जो अटेंशन है वो अपनी ऊपर खींचता है, अपनी तरफ खींचता है, तो उससे ज़्यादा हमारे वर्ल्ड के जो आर्टिस्ट हैं या आर्ट लवर हैं उनकी अटेंशन मिलती है। The Bengal school encourage a deep study of anatomy to add life in the human body. तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टडी हुई है जो एनाटॉमी है, चाहे वो ह्यूमन एनाटॉमी हो या फिर एनिमल हो, तो वो चीज़ों की बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रैक्टिस होती थी। स्टडी मतलब होता है painting में जो वो स्केच करते हैं, स्केच करते हैं, स्केच करते हैं, वो स्टडी कहलाता है। तो यहाँ पर उस टाइप की बहुत ज़्यादा स्टडी हुई है ताकि जो ओरिजिनलिटी है वो उसमें ऐड करी जा सके हमारी पेंटिंग्स में। Influence of the Mughal, Rajasthani and Pahari school of miniature painting, तो ये ये इन चीज़ों का इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। साथ ही साथ अजंता एंड अलोरा का भी कह सकते हैं हम, अजंता एंड अलोरा ऑल्सो, तो इनकी painting का भी हमें इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। सब्जेक्ट मैटर की बात करें कि कैसी वहाँ पर painting हुई है, किस सब्जेक्ट पे painting हुई है, तो उसमें religious theme, historical themes and patriotic theme, social life, birds, animal and landscape. तो यहाँ पर पोइटिक जो थीम है, पेट्रोटिक जो थीम है, पेट्रोटिक ये ऐड हुई है, नहीं तो पुरानी टाइम पे भी हमें religious theme, historical theme, social life, birds, animal and landscape देखने को मिलते थे, बट यहाँ पर पेट्रोटिक जो थीम है वो यहाँ नई ऐड हुई है, क्योंकि जब हमारा नेशनल फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था तो उसमें आर्टिस्ट भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे ताकि जो हमारी जितनी भी जनता है उसको इन्फ्लुएंस कर सकें कि वो सब लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लें जो हमारा नेशनल फ्रीडम मूवमेंट था उसमें। तो इसलिए यहाँ पर ऐसी पेंटिंग्स हुई हैं। आई होप ये आपको अच्छे से समझ आया होगा, और अगर आपको समझ आया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जब तक कि आपका ट्वेल्थ नहीं हो जाता। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.